Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ का Part-202 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, a negative mind will never give you a positive life. दोस्तों इसका मतलब यह है कि एक नकारात्मक दिमाग आपको कभी भी सकारात्मक जीवन नहीं देगा। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं, बताइए दोस्तों किस निधि के द्वारा? तो दोस्तों वह है राज्य की सामयिक निधि द्वारा। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद दो सौ तीन घ, दो सौ तीन तीन घ के अनुसार जो है दोस्तों उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते राज्य की संचित जो कि सामयिक निधि है इनके द्वारा दिए जाते हैं। किंतु दोस्तों जो अनुच्छेद 112(3 है, ठीक है, 112(3 के घ के अनुसार, ठीक है, इन्हें जो है पेंशन भारत सरकार की जो है संचित निधि से दी जाती है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य की आकस्मिक निधि की स्थापना के लिए उत्तरदायी है? तो दोस्तों वह है किसी राज्य का विधानमंडल। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 267(2 के अनुसार जो है राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा अग्रदाय के स्वरूप की एक आकस्मिकता निधि की स्थापना कर सकेगा, जो राज्य की आकस्मिकता निधि के नाम से ज्ञात होगी। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जम्मू और कश्मीर राज्य के कार्यकारी अध्यक्ष का पद का नाम 1965 में सदर ए रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया। बताइए दोस्तों क्या है वह? तो दोस्तों वह जो है जम्मू और कश्मीर राज्य के संविधान में छठे संशोधन द्वारा किया गया। दोस्तों जम्मू और कश्मीर राज्य के संविधान में छठे संवैधानिक संशोधन द्वारा यानी कि 1965 में वहाँ राज्य के कार्यकारी अध्यक्ष का पद का नाम जो है सदर रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया और प्रधानमंत्री जो है दोस्तों मुख्यमंत्री के रूप में पुनः स्थापित हुआ। दोस्तों जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम यानी 2019, 2019 के तहत जो है दोस्तों जम्मू और कश्मीर तथा लद्दाख संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन जो है राष्ट्रपति द्वारा यानी उसके द्वारा नियुक्त उपराज्यपालों के माध्यम से, ठीक है, राष्ट्रपति द्वारा जो है किए जाने का प्रावधान किया गया। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री क्या किया जाता है, मुख्यमंत्री को नियुक्त किया जाता है? बताइए दोस्तों कौन सा अनुच्छेद है वह? तो दोस्तों वह है अनुच्छेद 164। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 164(1 के अनुसार जो है मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति जो है राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर करेगा। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ के शीर्षक के संबंध में निम्न में से कौन सा सही है? तो दोस्तों वह है राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ, ठीक है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार यानी संबंधी उपबंध करता है। और दोस्तों इस अनुच्छेद के अनुसार इस संविधान के उपबंधों के अधीन रहते हुए किसी राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार उन विषयों पर होगा जिनके संबंध में उस राज्य के विधानमंडल की विधि बनाने की शक्ति है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्यों के वित्तीय लेखों पर नियंत्रण कौन रखता है? तो दोस्तों वह है उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों केंद्र के साथ साथ जो है राज्यों के वित्तीय लेखों पर नियंत्रण का जो कार्य है, नियंत्रण का कार्य भी जो है भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा ही किया जाता है। आप सभी जानते होंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ष 1956 में कितने पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधायिकाएं थी? तो दोस्तों उनकी संख्या है सात। दोस्तों 1956 में पुनर्गठन के बाद बने कुल 14 राज्यों में से 7 में द्विसदनीय विधायिका थी। फर्स्ट था दोस्तों उत्तर प्रदेश, सेकंड बिहार, नेक्स्ट बॉम्बे यानी महाराष्ट्र, फोर्थ था दोस्तों मद्रास यानी तमिलनाडु, फिफ्थ है दोस्तों मैसूर यानी कर्नाटक, सिक्स्थ है दोस्तों पंजाब और सेवन्थ है दोस्तों पश्चिम बंगाल। और दोस्तों इनमें से जो पश्चिम बंगाल में है 1969 में, ठीक है, पंजाब में दोस्तों 1970 में और तमिलनाडु में जो है दोस्तों 1986 में विधान परिषद का उत्सादन कर दिया गया था। और दोस्तों जम्मू और कश्मीर में विधानसभा सॉरी विधान परिषद की जो स्थापना है जम्मू कश्मीर के 1957 में अपनाए गए संविधान के तहत की गई थी। दोस्तों आंध्र प्रदेश में पहली बार जो है विधान परिषद 1958 में स्थापित हुई थी, जिसे जो है दोस्तों 1985 में उत्सादित किए जाने के बाद यहाँ दोस्तों 2007 में पुनः विधान परिषद का गठन किया गया।
और दोस्तों राज्य पुनर्गठन आयोग, सॉरी राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो था दोस्तों 1956, ठीक है, और संविधान का जो सातवां संशोधन अधिनियम है 1956 के तहत मध्य प्रदेश में भी विधान परिषद की स्थापना का प्रावधान किया गया था। परंतु दोस्तों इस हेतु तारीख नियत न होने के कारण यहाँ विधान परिषद की स्थापना नहीं की जा सकी। और दोस्तों वर्तमान में जो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना सहित कुल छह राज्यों में द्विसदनीय विधायिका हैं। दोस्तों धातव्य है कि जम्मू और कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र बनने के साथ यहाँ विधान परिषद समाप्त कर दी गई थी। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में कौन एकमात्र राज्य है जहां सामान्य यानी कॉमन सिविल कोड लागू है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है गोवा। दोस्तों गोवा जो है भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां सामान्य सिविल कोड यानी कॉमन सिविल कोड लागू है। और दोस्तों यहाँ जो है सभी नागरिकों के लिए 19वीं शताब्दी से ही पुर्तगीज सिविल कोड चला आ रहा है, जिसे जो है परिवर्तित नहीं किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बयानवे में अयोध्या घटना के पश्चात कुछ प्रदेशों में विधानसभाएं भंग कर दी गई थी। नीचे लिखे प्रदेशों में से किसकी विधानसभा भंग नहीं कर दी गई है? तो दोस्तों वह था बिहार। दोस्तों 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को अयोध्या घटना के पश्चात भाजपा शासित उत्तर प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश और राजस्थान राज्यों की विधानसभाएं भंग कर दी गई थी। जबकि दोस्तों जो बिहार है, बिहार विधानसभा भंग नहीं कर, कर की गई थी, ठीक है। बिहार में जो है दोस्तों 1980 के बाद, ठीक है, 1980 के बाद 1995 में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों वह है राज्यपाल। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 174 सेकंड का के अनुसार जो है दोस्तों राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश राज्यपाल द्वारा दिया जाता है। और दोस्तों राज्यपाल जो है अनुच्छेद 174 सेकंड खा के अनुसार, ठीक है, विधानसभा का विघटन कर सकेगा। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण किया जाता है। बताइए दोस्तों किसके द्वारा? तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों वह है राज्य विधानसभा द्वारा। दोस्तों राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन और भत्तों का निर्धारण जो है अनुच्छेद 164 के 5 के तहत राज्य विधानमंडल द्वारा विधि बनाकर किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिना विधानसभा का सदस्य निर्वाचित हुए कोई मंत्री किस समय तक पद बना रह सकता है? बताइए दोस्तों, पद पर बने रह सकता है तो वह है छः माह तक। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 164, ठीक है, 164 के 4 के अनुसार राज्य मंत्रिपरिषद का सदस्य बिना राज्य विधानमंडल का सदस्य बने छः माह तक अपने पद पर रह सकता है और यदि वह छः माह के अंदर विधानमंडल का सदस्य नहीं बन पाता तो उसे त्यागपत्र देना पड़ेगा। याद रखिएगा दोस्तों, ये कहता है अनुच्छेद 164 के 4 के अनुसार। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विधानसभा के विघटन के बाद भी उसका अध्यक्ष यानी स्पीकर पद पर बना रहता है। तो दोस्तों वह है विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा की पहली बैठक के ठीक पूर्व तक। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 179 के द्वितीय परंतुक के अनुसार विधानसभा के विघटन के पश्चात होने वाले विधानसभा के प्रथम अधिवेशन के ठीक पहले तक, ठीक है, अध्यक्ष जो है अपने पद को रिक्त नहीं करेगा। ये कहता है दोस्तों अनुच्छेद 179 के द्वितीयक परंतुक के अनुसार। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष यानी स्पीकर पद त्यागना चाहे तो उसे अपना त्यागपत्र देना चाहिए। बताइए दोस्तों किसे देगा वह? तो दोस्तों वह देगा उपाध्यक्ष को। ओके, सॉरी दोस्तों मिस्टेक हो गया, करेक्ट कर लीजिएगा इसे। दोस्तों संविधान का अनुच्छेद जो है 179 ख, इसके अकॉर्डिंग दोस्तों विधानसभा अध्यक्ष अपना पद विधानसभा उपाध्यक्ष को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा त्याग कर सकेगा और उपाध्यक्ष जो है अध्यक्ष को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा पद त्याग कर सकेगा। दोस्तों ये कहता है अनुच्छेद 179 का ख, याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विधानसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु क्या विहित की गई है? तो दोस्तों वह है 25 वर्ष, ठीक है। दोस्तों अनुच्छेद 173 खा के अनुसार जो है विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष है, जबकि दोस्तों विधान परिषद की सदस्यता प्राप्त करने के लिए आयु जो है कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों वह है 30 वर्ष, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के विधानमंडल के किसी सदस्य की निर्भरता से संबंधित किसी प्रश्न का विनिश्चय करने हेतु अंतिम सत्ता है? तो दोस्तों वह है राज्यपाल। दोस्तों अनुच्छेद एक के अनुसार किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदस्य के निर्भरता से संबंधित किसी प्रश्न का विनिश्चय करने हेतु अंतिम सत्ता राज्यपाल है। हालांकि दोस्तों इस मामले में वह चुनाव आयोग की राय के अनुसार काम करता है, किंतु दोस्तों यदि दसवीं अनुसूची जो कि दल बदल के आधार पर है, दसवीं अनुसूची के तहत मामले उठे तो फिर क्या होगा? विधान परिषद के मामले में सभापति और विधानसभा के मामले में अध्यक्ष फैसला करेगा। दोस्तों 1992 में जो है उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था दी है कि सभापति या अध्यक्ष का फैसला न्यायिक समीक्षा की परिधि में आता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी राज्य विधानसभा की सर्वाधिक सदस्य संस्था है? तो दोस्तों वह है उत्तर प्रदेश, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन कौन करता है? तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे वह है भारत का निर्वाचन आयोग। दोस्तों अनुच्छेद 324 के तहत 324 के तहत ही जो है दोस्तों राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन को संचालित करने की शक्ति भी भारत के निर्वाचन आयोग को ही सौंपी गई है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? तो दोस्तों वह है हिमाचल प्रदेश। ओके दोस्तों अरुणाचल प्रदेश जो कि है 60, मेघालय जो कि है दोस्तों 60 एंड दोस्तों मणिपुर जो कि है 60, ठीक है। इनकी दोस्तों विधान सदस्यों की संख्या एक समान है, जबकि दोस्तों हिमाचल प्रदेश के विधान सदस्यों की जो संख्या है दोस्तों वह है 68, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें कहा गया है कि एक राज्य के विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है सिक्किम। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 में यह प्रावधान है कि एक राज्य के विधानसभा के गठन में न्यूनतम जो है दोस्तों 60 और अधिकतम जो है दोस्तों 500 सदस्य हो सकते हैं। दोस्तों सिक्किम राज्य जो है इसका अपवाद है क्योंकि यहाँ जो है विधानसभा सीटों की जो संख्या है दोस्तों वह है 32, ठीक है। जम्मू कश्मीर संघीय क्षेत्र में दोस्तों 107, जिसमें 24 सीटें पाक अधिकृत कश्मीर हेतु रिक्त, ठीक है। हरियाणा में है दोस्तों 90 और उत्तरांचल, ठीक है, जो कि अब उत्तराखंड है दोस्तों, इसमें है 70, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top twenty MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर जरूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।